दोस्तों, आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। जी हाँ, यदि आप भी मेरी तरह YouTube पर वीडियो बनाते हैं और आप अपने वीडियो को अट्रैक्टिव बनाने के लिए आप background music ऐड करना चाहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत फायदेमंद हो सकता है, क्योंकि आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किधर से कोई भी कॉपीराइट free background music या साउंड इफेक्ट किधर से डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल 100% सेफ। तो दोस्तों, यदि आपका कोई एक कुकिंग चैनल है या ब्लॉगिंग चैनल है तो आपको कभी ना कभी अपने वीडियो को अट्रैक्टिव बनाने के लिए आप background music ऐड करते ही होंगे। तो यदि आपको नहीं पता है कि background music किधर से डाउनलोड करना है, जो बिल्कुल कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा, कॉपीराइट फ्री है और royalty Free है, इससे कोई भी डर नहीं है। तो यदि आप भी जानना चाहते हैं कि कॉपीराइट free music किधर से डाउनलोड करना है तो आप ये वीडियो अंत तक जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों, हमारा वीडियो शुरू करते हैं। Let's start. दोस्तों, कॉपीराइट free music यानी कोई भी यदि आप कॉपीराइट free music या royalty free music और background music अपने वीडियो के लिए ऐड करना चाहते हैं या डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहला क्या करना होगा, आपको अपने कोई भी ब्राउजर पर जाना होगा। जैसे हालांकि मेरे पास क्रोम ब्राउजर है, मुझे ये इजी लगता है, इसीलिए मैं क्रोम ब्राउजर को ओपन कर रहा हूँ। ये देखिए, मैंने क्रोम ब्राउजर ओपन कर लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, आपका ये जो यूट्यूब दिखा रहा है, आपको अपने यूट्यूब चैनल पर चले जाना है। आपका अगर यूट्यूब चैनल नहीं है तो आप अपने यूट्यूब चैनल बना लेना और आपको अपने चैनल को वेरीफाई कर लेना। उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो आपका लोगो दिख रहा है, आपको इस लोगो पर, ये जो लोगो दिख रहा है आपका, इस लोगो पर आपका क्लिक करना है। इस लोगो पर क्लिक करने के बाद आपको ये यू वाई टी स्टूडियो जो दिखा रहा है, आपका जो ये वाई टी स्टूडियो दिखा रहा है, आपको इस पर क्या करना है, आप ये वाई टी स्टूडियो जो दिखा रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। ये देखिए, आपको ये वाई टी स्टूडियो पर क्लिक कर देना हो। उसके बाद आप अपने वाई टी स्टूडियो पर चले जाना है। ये देखिए, आपका ये वाई टी स्टूडियो ओपन हो गया। उसके बाद क्या करना है, आपका ये जो नीचे दिखा रहा है डैशबोर्ड वीडियो, ये सब आपको इसके नीचे स्क्रॉल कर कर नीचे चले जाना है। ये देखिए, उसके बाद आपका ये जो कस्टमाइजेशन के नीचे आपको क्या देखने को मिलेगा, ये देखिए आपका ये जो है ऑडियो लाइब्रेरी, ये ऑडियो लाइब्रेरी देखने को मिलेगा। आपको ये जो ऑडियो लाइब्रेरी है इस पर क्लिक कर देना है। ये देखिए, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद क्या करना है, ये देखिए अब आपका ये ओपन हो गया है। इधर ऑडियो लाइब्रेरी, इधर से आप कोई भी background music या कोई भी साउंड इफेक्ट, ये देखिए free music है, ये साउंड इफेक्ट है और ये स्टेयर है, आपका इधर से कोई भी यूज कर सकते हैं। हालांकि स्टेयर पर कुछ नहीं है, ये साउंड इफेक्ट आप कोई भी यूज कर सकते हैं, ये भी बिल्कुल फ्री, इस पर कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। और यदि आप free music, background music अपने चैनल के लिए, अपने वीडियो के लिए, यदि आप कोई ब्लॉगिंग चैनल बनाते हैं या आप कोई भी एक कुकिंग चैनल है आपका और आप वीडियो बनाते हैं और आप उस पर background music ऐड करना चाहते हैं, तो इधर से आप यदि कोई भी म्यूजिक डाउनलोड कर कर अपने वीडियो पर ऐड करते हैं तो इससे कॉपीराइट नहीं आएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि आपको इधर से यानी कोई भी ये कॉपीराइट म्यूजिक कैसे डाउनलोड करना है, उसके लिए क्या करना होगा, आपका जो ये फिल्टर दिखा रहा है free music का फिल्टर, ये देखिए आपका जो ये फिल्टर दिखा रहा है, आपका जो ये फिल्टर दिखा रहा है, ये आपको फिल्टर पर, ये जो फिल्टर दिखा रहा है इस पर क्लिक कर देना है। फिल्टर पर क्लिक करने के बाद अब देखिए ये आप इधर सर्च कर सकते हैं, ट्रैक टाइटल देकर सर्च कर सकते हैं, जेनर देकर सर्च करते हैं, मूड देकर सर्च कर सकते हैं, कोई आर्टिस्ट नेम देकर सर्च कर सकते हैं, ड्यूरेशन आपको इधर कितने मिनट की मतलब कोई भी म्यूजिक चाहिए, जैसे आपको पाँच मिनट की चाहिए या तीन मिनट की चाहिए या दो मिनट की चाहिए, आप इधर से ड्यूरेशन भी देकर सर्च कर सकते हैं। और हम लोग का जो मेन समझने वाली बात है, मेन बहुत ही समझने ध्यान देने वाली बात क्या है, ये जो आपका दिख रहा है, जो ये देखिए आपका ये जो नीचे वाला दो ऑप्शन दिख रहा है, एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड और एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड, ये बहुत समझने वाली बात है। यदि आप कोई भी इधर से background music यानी कोई भी म्यूजिक कोई भी सॉन्ग ऐड करते हैं अपने वीडियो पर, तो ये जो एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड, यदि आप इससे एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड का यदि कोई म्यूजिक या साउंड आप ऐड करते हैं अपने वीडियो पर, तो उस पर क्रेडिट देने की जरूरत नहीं होती, यानी वो बिल्कुल कॉपीराइट फ्री होता है। लेकिन जो एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड है, ये नीचे वाला ऑप्शन है, यदि आप इस पर से कोई भी अपने म्यूजिक अपने वीडियो पर ऐड करते हैं तो इस पर आपको ये कॉमन क्रिएटिव है, इस पर आपको क्रेडिट देने की जरूरत होती है। तो चलिए पहले मैं सिखाता हूं आपको कि कैसे आपका एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड यानी free music कैसे डाउनलोड करना है, जिस पर कोई कॉपीराइट नहीं आएगा, जो बिल्कुल आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, सिर्फ आप अपने वीडियो पर ऐड करना है आपको। तो चलिए मैं सिखाता हूँ आपको, इस पर कोई भी आपको वो नहीं देने की जरूरत है, एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड। अब ये देखिए, अब आपका ये बहुत सारी आपको क्या दिख रहा है, ये देखिए आपका ये सैड दिख रहा है, रोमांटिक, आप कोई भी मूड ये मतलब चूज कर सकते हैं, मूड पर जाकर आप चूज कर सकते हैं, ड्यूरेशन आप भी चूज कर सकते हैं। और ये देखिए लाइसेंस टाइप, आपको जो ये दिख रहा है लाइसेंस टाइप, आपका ये जो लाइसेंस टाइप दिख रहा है, आपको इधर क्लिक कर कर आपको यदि आप पढ़ भी सकते हैं। ये देखिए क्या लिखा है, नो एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड, मतलब you are free to use this audio in any of your video including video that you monetize, मतलब ऐसे वीडियोस कर आप मोनेटाइज कर सकते हैं, कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा, ऐसे वीडियोस कर आप मोनेटाइज आसानी से कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे कर सकते हैं। ये, ये देखिए अब आपका ये जो पहले वाला ये दिख रहा है, जैसे ये आपका ये जो पहला वाला दिख रहा है, आप कोई भी एक सॉन्ग चूज कर सकते हैं। अब ये देखिए जैसे मैंने ये सॉन्ग चूज कर लिया, देखिए ये सॉन्ग मैंने तो चूज कर लिया, अब, अब मुझे क्या करना है, ये सॉन्ग तो अब देखिए ये सॉन्ग को मुझे डाउनलोड करना है, उस, उसके लिए मुझे क्या करना है, ये देखिए ये तो अब यदि आपको ये जो आपको दिख रहा है इधर, यदि आपका क्या है, यदि आपका ये जो दिख रहा है ये YouTube का लोगो दिख रहा है, यदि आपका इधर सीसी है तो आपको इस पर क्रेडिट देने की जरूरत होती है, लेकिन इधर सिर्फ YouTube का लोगो है, इसका मतलब आपको क्रेडिट देने की जरूरत नहीं होती। तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो है हम लोग अब क्या डाउनलोड करना है तो हम लोग को डाउनलोड, ये देखिए मैंने जैसे इस वीडियो पर डाउनलोड किया तो अब ये चलने लगा, ये वीडियो तो चलने लगा मेरे ये, मेरा ये जो है ये म्यूजिक चलने लगेगा। और ये जो नीचे आपको दिख रहा है, ये देखिए आपका जो ये नीचे दिख रहा है, आपका मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए जो आपका इधर दिख रहा है, आपका इधर वीडियो का डिटेल्स दिखा रहा है। मतलब आपका ये देखिए वीडियो बिसाइड मी ये लिखा है, आपका वीडियो इधर चल रहा है, आप पोस्ट भी कर सकते हैं। और ये देखिए आपका ये जो डाउनलोड है, ये जो डाउनलोड वाला ऑप्शन है, आपको ये जो डाउनलोड वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर कर डाउनलोड करना है। तो आप इस पर क्लिक कर कर डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे आप ही इधर क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो डाउनलोड होने पर चालू हो जाएगा। ये देखिए आपका वीडियो क्या हो रहा है, आपका वीडियो डाउनलोड हो रहा है। ये देखिए आपका वीडियो डाउनलोड हो रहा है। अब आपका वीडियो ये डाउनलोड हो गया। यदि आप देखना चाहते हैं तो ये आपका जो वीडियो मतलब ये जो म्यूजिक है, आपका ये म्यूजिक डायरेक्ट गैलरी पर सेव हो जाएगा। मतलब आपको इसको कोई किस मतलब आपको इसको कुछ करने की जरूरत नहीं होती। अब यदि आप कोई भी, अब ये एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड था, अब यदि आप कोई साउंड ट्रैक यानी यूज करना चाहते हैं, साउंड ट्रैक पर जाना है और ये देखिए आपको क्या करना है, अब साउंड ट्रैक देखना है। ये देखिए आप इधर बहुत सारे आपको साउंड ट्रैक मिल जाएंगे। अब देखिए जैसे आपको ये कार ड्राइव बाई ये, ये साउंड लेना है तो आप ये साउंड भी ले सकते हैं। ये देखिए आपको अब आप क्या कर सकते हैं, ये साउंड भी आप अपने ऐड कर सकते हैं। ये देखिए 38 सेकेंड की है और इस पर क्या है, ये आप इधर डाउनलोड पर क्लिक करने से ही आपका डाउनलोड हो जाएगा और आप इधर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे मैंने अभी सिखाया था आपको। ये देखिए ये बहुत ही आसान तरीका है। इसी तरह आप कोई भी साउंड या कोई भी म्यूजिक ऐड कर सकते हैं। अब चलिए मैं आपको सिखा देता हूं कि आपको क्रेडिट देने वाली जो वीडियो है आपको वो कैसे क्रेडिट देना है। तो मैं फिर से इस फिल्टर पर चला जाऊंगा, इधर जो आपको दिख रहा है एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड इस पर चला जाऊंगा और ये देखिए ये जो मेरा वीडियो है, अब मैं इधर जो ये वीडियो है, ये देखिए ये वीडियो है, मैं यदि इस पर क्लिक करूं और इस पर क्लिक करने के बाद ये वीडियो मेरा चलने लगेगा। ये देखिए 2 मिनट का वीडियो है और इस पर मैं क्या करूंगा, ये जो सीसी दिख रहा है इस पर क्लिक कर दूंगा। ये देखिए अब मुझे क्या क्या क्रेडिट देना होगा, मुझे ये सब कॉपी पेस्ट कर लेना है। ये देखिए इधर जो कॉपी ऑप्शन दिख रहा है, आप यदि इस पर क्लिक करेंगे, यदि आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर आपको कॉपी हो जाएगा। यानी यदि आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप ये जो डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है आप अपने वीडियो पर ले जाकर जो डिस्क्रिप्शन लिखते हैं उस पर ले जाकर आपको कॉपी पेस्ट कर देना है। सिर्फ इतना करना है और कुछ करने की जरूरत नहीं होती। ये हो गया आपका मतलब जो सीसी कॉमन क्रिएटिव होता है वो वीडियो मतलब म्यूजिक आप अपने वीडियो पर कैसे ऐड कर सकते हैं, ये हुई। ये सेम तरीका है। इस पर सिर्फ क्या करना है, ये जो सीसी दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। सीसी पर क्लिक करने के बाद ये देखिए आपका जो ये एक ऐसा बॉक्स बना हुआ आएगा, उस पर ये जो आपका कॉपी वाला ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक कर कर आप कॉपी कर लेना, उसके बाद अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर पेस्ट कर देना है।
इसी तरह का से आप कोई भी अपना मतलब background music ऐड कर सकते हैं, यानी इधर से आप कोई भी, इधर बहुत सारे हैं, आपको यदि ड्यूरेशन बहुत चाहिए, ये देखिए आप इधर ड्यूरेशन पर क्लिक कर कर आप ड्यूरेशन बढ़ा सकते हैं, कमा सकते हैं, आप कोई भी इधर से म्यूजिक download कर सकते हैं, इस पर कोई कॉपीराइट नहीं आएगा, ये बिल्कुल फ्री है। मैं आपको बता देता हूँ, यदि आप इधर से download करते हैं और आप अपने वीडियो पर ऐड करते हैं दोस्तों, यदि आप इधर से मैंने जो सिखाया आप इधर से अपने वीडियो पर ऐड करते हैं तो इस पर कोई कॉपीराइट नहीं आएगा, ये बिल्कुल सेफ है और ये आपको YouTube ही दे रहा है, इसीलिए इस पर कोई कॉपीराइट नहीं आएगा।
दोस्तों, आप इसी तरह कोई भी background music download कर कर आप अपने YouTube video पर ऐड कर सकते हैं, जिससे आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। जी हाँ दोस्तों, इसी तरह से आप कोई भी copyright free music, background music या साउंड इफेक्ट अपने वीडियो पर ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको YouTube audio library से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन और क्वेरीज है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे हमारा मोटिवेशन बना रहता है। धन्यवाद।